Morning friends, welcome to Studywithneelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। अभी कुछ दिनों से लेक्चर नहीं आ पा रहा था, कुछ काम था इसलिए, और N H three N two virus इतना तेज़ी से फैल रहा है कि घर के सदस्यों की भी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। लेकिन खैर छोड़िए, अब हम कंटिन्यू करेंगे हमारा लेक्चर। पहला क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में कितने आयुध फैक्ट्रियां हैं वर्तमान में? ओके, तो मध्यप्रदेश में कुल कितनी आयुध फैक्ट्रियां हैं? तो याद रखिएगा छः हैं। इन छः में से जबलपुर में कितनी है भाई? तो जबलपुर में चार हैं, एक इटारसी में है और एक कटनी में है। तो टोटल कितनी हो गई? छः हो गई हैं। याद रखिएगा कितनी है जबलपुर में? फोर। क्लियर। वर्तमान में भारत में कुल कितनी आयुध फैक्ट्रियां हैं? तो भारत में कितनी है? फोर्टी वन है। गन कैरेज फैक्ट्री मध्यप्रदेश के किस जिले में स्थित है? सभी को पता है ये कहाँ है? जबलपुर में है। ग्रे आयरन फैक्ट्री मध्यप्रदेश में कहाँ स्थित है? तो ग्रे आयरन फैक्ट्री भी आपको देखने को मिलेगी जबलपुर में। देश का सबसे बड़ा बम अ, हाल ही में किस राज्य में बनाया गया है? तो ये जबलपुर में बनाया गया है। बहुत न्यूज़ में था। पाँच सौ किलो इसका वजन है और वन पॉइंट नाइन मीटर लंबा है और ये इसकी क्षमता इतनी है कि एक पूरे एयरपोर्ट को उड़ा सकता है। क्या है सबसे बड़ा बम? ठीक है, कहाँ बना? जबलपुर में। जवाली ऋषि के नाम पर किस जिले का नाम रखा गया है? तो जबलपुर का नाम रखा गया है जवाली ऋषि के नाम पर। अवंती बाई परियोजना मध्यप्रदेश में किस नदी पर है? तो ये नर्मदा नदी पर है। कहाँ पर? जबलपुर जिले में। संगमरमर के पत्थरों के लिए प्रसिद्ध भेड़ाघाट पर्यटन स्थल किस जिले में स्थित है? तो ये नर्मदा नदी के किनारे है भेड़ाघाट और ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है संगमरमर की सफ़ेद चट्टानों की वजह से, और ये हमें देखने को मिलता है जबलपुर में। मध्यप्रदेश का पहला कृषि विश्वविद्यालय जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी और ये कहाँ देखने को मिलेगा हमें? जबलपुर में देखने को मिलता है। लम्हेटा घाट और ग्वार-, गौरी घाट, देखो गौरी घाट को ही ग्वारी घाट भी बोला जाता है। ओके, कौन सा? ग्वारी घाट और गौरी घाट किस नर्मदा नदी के किनारे कहाँ पर स्थित है? तो ये दोनों ही घाट हैं नर्मदा नदी के किनारे, पहली चीज हमें याद रखना। दूसरा कहाँ है? तो ये जबलपुर जिले में देखने को मिलते हैं। गोलकी मठ कहाँ पर स्थित है? तो गोलकी मठ भी भेड़ाघाट में ही है। बांधवगढ़ किले का निर्माण दसवीं शताब्दी में किस साम्राज्य के द्वारा करवाया गया था? तो बांधवगढ़ कहाँ पर है भाई? उमरिया में है। ठीक है, बांधवगढ़ National park भी आपको कहाँ देखने को मिलेगा? उमरिया में मिलेगा। किसने स्थापित किया? गोंड साम्राज्य के द्वारा स्थापित किया गया था। कब? दसवीं शताब्दी में। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, लाल बाग महल का निर्माण महाराजा शिवाजी राव होलकर ने कब करवाया था? तो अठारह सौ छियासी में करवाया था। अठारह सौ छियासी में कहाँ पर करवाया था? इंदौर में। तो चार चीजें हमें याद रखनी है। लाल बाग महल कहाँ पर है? इंदौर में है। म-, लाल बाग महल का निर्माण किसने करवाया था? तो महाराजा शिवाजी राव होलकर ने करवाया था। कब करवाया था? अठारह सौ छियासी में। कहाँ देखने को मिलता है? इंदौर में। ओके, अगला देखते हैं, सत्रहवीं शताब्दी में जहांगीर महल का निर्माण ओरछा में किसके द्वारा करवाया गया था? ओरछा भी किस जिले में आता है भाई? तो मध्यप्रदेश का जो बावनवा जिला है कौन सा है? निवाड़ी।
ओके, कौन सा जिला है? निवाड़ी। तो ये निवाड़ी में आता है आपका ओरछा। ठीक है, तो जहांगीर महल का निर्माण कहाँ पर करवाया गया? ओरछा में किसके द्वारा करवाया गया था? तो वीर सिंह देव बुंदेला के द्वारा इसे करवाया गया था। ओके, राजा नरेंद्र शाह के द्वारा किस दुर्ग का निर्माण करवाया गया था? राजा नरेंद्र शाह ने मंडला दुर्ग का निर्माण किया था। किस दुर्ग का निर्माण करवाया था? मंडला दुर्ग का। ये सभी एग्जाम mppatwari में आए हैं 15 मार्च से लेके आपके कब तक, 23 मार्च तक के बीच में। तो आप इन क्वेश्चनों को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि लेवल क्या है पटवारी एग्जाम का। ओके, मध्यप्रदेश में रायसेन के किले का निर्माण किस राजा के द्वारा करवाया गया था? राजा राज बसंती के द्वारा करवाया गया था रायसेन के किले का निर्माण। मध्यप्रदेश में राय प्रवीण महल कहाँ स्थित है? तो राय प्रवीण महल आपको देखने को मिलेगा ओरछा जिले में। मध्यप्रदेश में जय विलास महल का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? तो जय विलास महल का निर्माण कराया गया था जयाजी राव सिंधिया के द्वारा। कब? 1874 में। जय विलास महल कहाँ देखने को मिलेगा आपको? तो ये ग्वालियर में देखने को मिलेगा। इसका निर्माण किसने करवाया था? जयाजी राव सिंधिया ने करवाया था। कब करवाया था? 1874 में। सिंधिया वंश के संस्थापक मध्यप्रदेश में किसे माना जाता है? तो राणोजी सिंधिया को माना जाता है सिंधिया वंश के संस्थापक। ओके, सिंधिया वंश का विस्तार कहाँ पर था? ग्वालियर में था। मध्यप्रदेश के किस किले को भारत का जिब्राल्टर कहा जाता है? तो भाई ग्वालियर के किले को कहा जाता है। किलों का रत्न किसे कहा जाता है? ग्वालियर के किले को कहा जाता है। सास बहू का मंदिर कहाँ देखने को मिलता है? ग्वालियर में। तेली का मंदिर ग्वालियर में। मान मंदिर ग्वालियर में। ये तीनों एग्जाम में पूछे जा चुके हैं अभी तक की शिफ्ट में, तो तीनों को आपको ध्यान रखना है। खरमोर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो दो जो अभ्यारण्य है हमारे वहाँ पर खरमोर पक्षी का संरक्षण होता है। कहाँ कहाँ? सरदारपुर अभ्यारण्य जो है कहाँ पर मिलेगा? धार में, यहाँ होता है खरमोर पक्षी का अभ्यारण्य, और सैलाना रतलाम में होता है। सोन चिड़िया अभ्यारण्य मध्यप्रदेश में कहाँ पर स्थित है? दो जगह है, करेरा शिवपुरी और घाटी गांव ग्वालियर। करेरा शिवपुरी, घाटी गांव ग्वालियर में सोन चिड़िया अभ्यारण्य स्थित है। घड़ियालों का संरक्षण कहाँ होता है? तो तीन जगह होता है, चंबल नदी, केन नदी, सोन नदी। तीन नदियों में घड़ियालों का संरक्षण किया जा रहा है। मध्यप्रदेश की प्रसिद्ध गुफाएं और शहर, ठीक है, ये लिस्ट है, लिस्ट आपको याद रखनी है, ये एग्जाम में पूछी जा चुकी है, इसलिए मैंने डायरेक्ट आपके लिए लिस्ट प्रोवाइड कर दी है। ओके, इसे क्वेश्चन फॉर्म में नहीं दिया है। उदयगिरी की गुफाएं विदिशा में। उदयगिरी की गुफाएं कहाँ हैं? विदिशा जिले में। काजल रानी की गुफाएं कहाँ हैं? खंडवा में। काजल रानी की गुफाएं खंडवा में। मारा की गुफाएं सिंगरौली में। मारा की गुफाएं सिंगरौली में। लखवारिया की गुफाएं शहडोल में। लखवारिया की गुफाएं शहडोल में। एक बार फिर से देखते हैं, उदयगिरी विदिशा, काजल रानी की गुफाएं खंडवा, मारा की गुफाएं सिंगरौली और लखवारिया की गुफाएं कहाँ हैं? शहडोल जिले में। मध्यप्रदेश की प्रथम महिला माउंट एवरेस्ट फतह करने वाली 22 मई 2019 को जिन्होंने फतह किया वो मेघा परमार थी, वो किस ज़िले से आती हैं? तो मेघा परमार आती हैं सीहोर ज़िले से, ओके। मध्य प्रदेश के किस की खिलाड़ी वर्षा वर्मन का संबंध किस खेल से? याद रखिएगा वर्षा वर्मन का संबंध है निशानेबाजी, शूटिंग से इनका संबंध है। क्या नाम है? वर्षा वर्मन। कहाँ की खिलाड़ी हैं भाई? शूटिंग के खिलाड़ी हैं, ठीक है। विवेक सागर बहुत नाम प्रसिद्ध है इनका, ठीक है, हॉकी के खिलाड़ी हैं ये। इटारसी होशंगाबाद से इनका संबंध है, ठीक है, जिसका अब नाम बदलकर क्या कर दिया गया? नर्मदापुरम कर दिया गया। चिंकी यादव, चिंकी यादव का संबंध किस खेल से भाई? ये भी निशानेबाजी से। कहाँ से आती हैं ये? भोपाल जिले से आती हैं चिंकी यादव। मध्य प्रदेश के पैरा तैराक सत्येंद्र लोहिया को तेंजिंग नार्गे एडवेंचर पुरस्कार से किस वर्ष सम्मानित किया गया? तो भाई इन्हें सम्मानित किया गया उनतीस अगस्त 2020 को, ठीक है। उनतीस अगस्त को क्या मनाते हैं हम? नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं, मेजर ध्यानचंद के बर्थ जो डेट है उसके रूप में, ठीक है। क्या मनाते हैं? नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं और इन्हें उनतीस अगस्त 2020 को तेंजिंग नार्गे एडवेंचर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। क्यों किया गया था? क्योंकि इन्होंने आयरलैंड में स्थित नॉर्थ जो चैनल है उसे पार किया। नॉर्थ चैनल की कुल लंबाई कितनी है? थर्टी सिक्स किलोमीटर है। कितनी है? छत्तीस किलोमीटर, ठीक है। बीस सितंबर 2022 को एशिया का ये इन्होंने कारनामा करा था और ये एशिया के क्या बने थे भाई? प्रथम पैरा स्विमर भी बने थे जिन्होंने ये उपलब्धि हासिल की थी, ओके। तो याद रखिएगा। हाल ही में विश्वामित्र पुरस्कार नाइन जो कब स्थापित हुआ था विश्वामित्र पुरस्कार मध्य प्रदेश में? उन्नीस सौ चौरानवे में। अभी किसका वितरण किया गया? 2022 के विश्वामित्र पुरस्कारों का वितरण किया गया। किन्हें दिया जाता है विश्वामित्र पुरस्कार? जो कोच होते हैं, ठीक है, या प्रशिक्षक होते हैं उन्हें दिया जाता है। तो पारितोष शर्मा ग्वालियर से हैं, इन्हें दिया गया था। मोहनलाल बम्बोरिया उज्जैन से हैं, इन्हें दिया गया था विश्वामित्र पुरस्कार। और विनय प्रजापति भोपाल से हैं। इन तीन लोगों को वर्ष 2022 में मध्य प्रदेश शासन द्वारा विश्वामित्र पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, होलकर स्टेडियम में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय मैच ये एग्जाम में पूछा गया था अभी, ठीक है। पंद्रह जो मार्च से एग्जाम हुआ है उसकी सेकंड शिफ्ट में ये क्वेश्चन आ चुका है पटवारी का। होलकर स्टेडियम में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय मैच कब खेला गया था? तो ये 15 अप्रैल 2006 को खेला गया था। किन किन के बीच हुआ था? तो भारत और इंग्लैंड के बीच ये मैच संपन्न हुआ था। ग्वालियर स्थित रूप सिंह स्टेडियम जिसकी क्षमता कितनी है भाई? तो पैंतालीस हजार है। में पहला वनडे अंतर्राष्ट्रीय एक दिवसीय मैच कब खेला गया था? 21 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को खेला गया था। कहाँ पर? ग्वालियर के रूप सिंह स्टेडियम में, ठीक है। 21 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को किस किस के बीच में हुआ था? भारत और वेस्ट इंडीज के मध्य ये खेला गया था। महत्वपूर्ण है। श्यामला हिल्स को क्या कहा जाता है? श्यामला हिल्स पे किसका निवास है? मुख्यमंत्री का निवास है। वल्लभ भवन इसे राज्य सचिवालय और पर्यावास भवन मानव अधिकार भवन है, इसे पर्यावास भवन कहा जाता है। इंदिरा गांधी भवन मध्य प्रदेश विधानसभा को इंदिरा गांधी भवन कहा जाता है, ठीक है। ये चारों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये पूछे जा चुके हैं, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश की पुरानी विधानसभा किस नाम से जानी जाती थी? तो भाई ये मिंटो हॉल के नाम से जानी जाती थी। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद के बाबई गांव में किस प्रसिद्ध साहित्यकार का जन्म हुआ था? तो माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म हुआ था और इस जो बाबई है इसका नाम बदलकर अब माखन नगर कर दिया गया है, ओके।
अगला देखते हैं, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी की रचना कौन सी है? हिम तरंगनी, हिम किरीटनी और समर्पण। हिम तरंगनी, हिम किरीटनी और समर्पण है। ओके, बिखरे मोती किसकी रचना है? तो ये सुभद्रा कुमारी चौहान की है। एक भारतीय आत्मा के नाम से किस साहित्यकार को जाना जाता है? तो ये माखनलाल चतुर्वेदी को ही जाना जाता है। माखनलाल चतुर्वेदी पत्रकारिता विश्वविद्यालय कहाँ पर है मध्य प्रदेश में? तो ये भोपाल में है। ओके, पृथ्वी का केंद्र बिंदु निम्न में से किसे कहा जाता है? तो भाई पृथ्वी का केंद्र बिंदु मंगलनाथ मंदिर जो उज्जैन में है, इसे माना जाता है पृथ्वी का केंद्र बिंदु। मध्य प्रदेश के किस स्थान को वर्तमान भारत का केंद्र बिंदु माना जाता है? तो विदिशा को माना जाता है वर्तमान भारत का केंद्र बिंदु। ठीक है, मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के किस स्थान को अखंड भारत, अखंड भारत मतलब इसमें आपका पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार ये सभी शामिल हैं। अखंड भारत का केंद्र बिंदु किसे माना जाता है? बरसोली। कहाँ पर है? बैतूल में। मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित करौंदी को अविभाजित भारत का केंद्र बिंदु माना जाता है? मतलब अविभाजित मतलब विभाजन पाकिस्तान के साथ ही, ठीक है। तो ये कटनी को माना जाता है, ठीक है, करौंदी को माना जाता है, जो कहाँ पर स्थित है? कटनी में। मध्य प्रदेश में आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1987 में की गई थी, जब 1983 84 में क्या हुआ था भाई, आपकी भोपाल गैस त्रासदी हुई थी 2-3 दिसंबर 1984 को, ठीक है। उसके बाद ही इसकी स्थापना हुई थी, कब? 1987 में। और अगर आपसे पूछा जाता है आपदा प्रबंधन अधिनियम कब पारित हुआ, तो ये पारित हुआ था आपका 2005 में। कब आया था? 2005 में। मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध रतनगढ़ देवी का मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो ये आयोजित होता है दतिया में। नागा जी का मेला कहाँ लगता है? मुरैना में। मठ घोघरा का मेला कहाँ लगता है? सिवनी में, ठीक है। मध्य प्रदेश में 3 दिसंबर 2022 को गैस त्रासदी की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो ये मनाई गई है अड़तीसवीं वर्षगांठ। कौन सी वर्षगांठ? अड़तीसवीं वर्षगांठ कब हुई थी गैस त्रासदी? 2 दिसंबर की मध्यरात्रि को हुई।